हर मोड़ पे धोखा है। मेरी लाइफ में ये दिन इतनी जल्दी आएगा सोचा नहीं था। दो लाख का sofa. So friends welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। हैप्पी संडे। संडे है तो आज मैं भी थोड़ा रेस्टिंग मोड में थी, तो इसलिए मैं भी थोड़ा लेट वीडियो लेकर आ रही हूँ। तो Kamini जी का कल कोई व्लॉग नहीं आया था और काफ़ी लोग पूछ रहे थे। एक उनका हॉल वीडियो आया था जो उन्होंने अपने कुछ कॉर्ड सेट्स और ड्रेसेस दिखाई थी, उसके नीचे भी लोगों के काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे जो मैंने कल के वीडियो में डिस्कस करे थे। और आज उनका भी व्लॉग आ चुका है, उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं यहाँ पे आ, क्योंकि मैं इन लोगों पे वीडियोस बना रही हूँ तो डेफिनेटली अगर मुझे कुछ चीज़ें गलत लगेंगी तो मैं उस बारे में भी बात करूँगी। Kamini जी की दो रील्स आई थी जो गाड़ी में इन्होंने अपने हस्बैंड के साथ शूट करी है। अच्छा, यहाँ पे मुझे भी लगता है कि अगर गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो आप, ठीक है, आप अपनी गाड़ी में बैठी हैं तो आप बिल्कुल रील बनाइए, आपका काम है, आप व्लॉगिंग करती हैं, सोशल मीडिया पे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह से, क्योंकि आप पूरी फैमिली साथ में जा रहे थे, राइट, और आपके हस्बैंड ड्राइव कर रहे थे, वो भी बीच में, मतलब जो भी एक्ट वगैरह है उस पर, चाहे वो हाथ हिलाना हो, कुछ करना हो, तो ये सब चीज़ें गाड़ी ड्राइव करते टाइम प्लीज़ रील्स ना बनाएं, ठीक है। मैंने ये पहले भी बनाया था वीडियोस, काफ़ी व्लॉगर्स हैं जो करते हैं। अ, सबसे पहले सेफ्टी होती है, तो प्लीज़ इन चीज़ों को, अगर आप मेरा वीडियो देखते हैं तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिए आगे से। और काफ़ी लोगों ने भी लिखा है, ठीक है। अच्छा, मैं रील के भी ऊपर कुछ लोगों ने क्वेश्चंस उठाए हैं, उसकी भी बात करूंगी और फिर इनके वीडियो पे आऊँगी। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। दी, आप निकी दी से बात क्यों नहीं करते, और उनसे नहीं तो उनकी बेटी को थोड़ा प्यार दे दिया करो, वो इतनी अच्छी है। मुझको ये समझ नहीं आता कि लोग जो ये बोलते हैं कि बेटी को प्यार दे दिया करो। आपने देखा था जिस तरह से कल की वीडियो में पीछे से इनके जो हॉल वीडियो से पहला वीडियो आया था, धनवी खुद ही आके इनसे चिपक रही थी। तो इंसान, बच्चों, बच्चे बिल्कुल वो होते हैं, नादान होते हैं, राइट। वो कितना प्यार करती हैं, कितना नहीं करती हैं, उनको दिखाने की क्या कैमरे पे ज़रूरत है। हम लोगों ने पुराने वीडियोस में देखा है उनका अटैचमेंट, ठीक है, कितना प्यार वो करती हैं, और सिर्फ वो ही नहीं, उनके हस्बैंड भी करते हैं। तो यहाँ पे जो लोग बोल रहे हैं, क्योंकि वो सोशल मीडिया पे नहीं दिखा रही, उन्होंने बोल दिया है कि अब मैं सिर्फ अपने हस्बैंड, अपने बेटे को ही अपनी वीडियोस में दिखाऊंगी और देवर देवरानी को भी नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि कुछ टाइम पहले ये बोल दिया जाता था कि उनको चेहरा दिखा के अपना चैनल चला रही हैं, फेम ले रही हैं, ये बोला है उन्होंने कुछ वीडियोस में, राइट। तो इसमें, इस सवाल में काफ़ी लोगों ने इस पे जवाब दिया है कि धनवी को Kamini दी बहुत प्यार करती हैं, ये कोई बोलने की बात नहीं है, बस कैमरा पे नहीं दिखाती हैं। जब सासू माँ गाँव जा रही थी तब वो बोली थी कि हम लोग व्लॉग में सिर्फ हम तीनों की कोशिश करेंगे। और ऐसा नहीं है कि इनकी वीडियो में धनवी नहीं दिखती है, हमें अभी दोनों देवरानी जेठानी की वीडियोस में बच्चे दिखते हैं। देखिए बच्चे हैं, उनको कुछ पता नहीं है, ठीक है, इनकी चल रही है अभी आपस में इन लोगों की, हो सकता है बातचीत ना हो, जो कंट्रोवर्सी के दौरान चीज़ें आई थी, लेकिन देर सवेर ठीक हो जाएगा, है ना, भगवान ने चाहा तो जल्दी ही ठीक हो जाएगा।
और कल भी जैसे कुछ लोगों ने इनकी आ, आ, क्योंकि ये हॉल वीडियो इन्होंने अपनी सासू माँ के रूम में बनाया था उसमें भी क्वेश्चन उठा दिया कि सासू माँ के रूम में वीडियो बना रही है। और तो मैंने उस चीज़ का जवाब दिया था कि इंटीरियर का काम चल रहा है धूल मिट्टी उठती है बहुत सारी आवाज़ होती है और इनका काम है व्लॉगिंग का तो ये नीचे आके बना रही थी। चलिए आज की वीडियोस की बात करते हैं ठीक है? आ, तो जो सबसे पहले तो जो कल भी काफ़ी लोगों का था कि हॉल वीडियो के टाइम पे बहुत आप आप स्माइल क्यों नहीं कर रहे हो? जब उन्होंने कुछ ड्रेसेस का हॉल बनाया था, क्या आप ठीक हो? कुछ हुआ तो नहीं है? वैसे आपको पता होगा, क्योंकि हमने वहाँ देवरानी जी की वीडियो में देखा था, सास ससुर अभी गाँव में रुक गए हैं कुछ टाइम के लिए। ठीक है after some time they will come तो इन्होंने आज क्लियर किया है कि नहीं, क्योंकि देखिए वो जो गर्ल्स प्रॉब्लम होती है विमेन प्रॉब्लम पीरियड्स उसकी वजह से शायद इनकी वही चल रही है, उस वजह से ऑफकोर्स पेट में दर्द, टांग में दर्द, बॉडी एक होता है। तो इन्होंने आज ये क्लियर किया है। और आज की वीडियो में जो स्टार्टिंग हुई है, वही जो इनका एक नॉर्मल हाउस वाइफ रूटीन होता है, अपने बच्चे को स्कूल से पिक करना, बीच में ये गन्ने का जूस पी रही थी, घर पे आई हैं, पराठे बनाए हैं, ये वाला रील भी हमने देखा था आलू के पराठे, जब वो कह रही थी कि मेरे को सॉस से पसंद है तो इनकी जो आ, घर में जो रवीना जी हैं, है ना, रवीना दीदी जिसको बोलते हैं ये लोग तो उन्होंने बोला जो हाउस हेल्प है इनकी तो उन्होंने बोला कि मेरे को तो सब्ज़ी से पसंद है। तो वही मस्ती मजाक चल रहा था। फिर इन्होंने वही वाला जो हॉल वीडियो है, जो शूट किया है, जो हमने देख चुके हैं, ठीक है। तो उसके बाद इन्होंने कुछ चीज़ें क्लियर करी है कि मैं मेकअप नहीं करती हूँ ज़्यादा, मैं घर पे ऐसे ही रहती हूँ और जब मैं तैयार होके जाती हूँ तो आप लोग देखते हैं और आप लोग अप्रिशिएट भी करते हैं। और इन्होंने ये बोला है कि इस चीज़ को काफ़ी हाउस वाइफ्स है ना, मेरे से रिलेट कर पाएंगी जो नॉर्मल घर पे रहती हैं हाउस वाइफ्स। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है कि अगर एकदम से जाना तो लिपस्टिक लगा ली या लिप बाम लगा लिया अपने आप को प्रेजेंटेबल रखने के लिए, लेकिन घर पे मोस्टली मोस्टली ऐसे ही रहती हैं, राइट। तो वही सब चीज़ें कह रही थी। बाकी मेरी लाइफ में जो चीज़ें परिस्थितियाँ आई हैं, तो साथ में इनके हस्बैंड भी थे, इनकी वीडियोस में आजकल दिख रहे हैं, अच्छी बात है क्योंकि देखिए, क्योंकि ये इन्होंने बोला है कि मेरी वीडियो में मैं, मेरे हस्बैंड, अगर हस्बैंड भी नहीं आए तो इनकी वीडियोस में क्या कंटेंट है, है ना, फिर कोई आएगा ही नहीं सपोर्ट करने के लिए, तो इनके हस्बैंड इनको सपोर्ट कर रहे हैं, ये अच्छी चीज़ है। तो इन्होंने फिर बोला है कि जो परिस्थितियाँ आती हैं ना लाइफ में, अगर आप सैड हो, ठीक है, लेकिन हमेशा के लिए नहीं रहती हैं, आपको कुछ सिखा के जाती है, तो इन चीज़ों को पॉजिटिवली लेना चाहिए। और आपके हस्बैंड आपका साथ दे रहे हैं, अच्छी बात है। शुरू में उन्होंने साथ चाहे नहीं दिया, और ये मैसेज हर एक लड़की के लिए है कि हर एक हस्बैंड को अपनी वाइफ का सपोर्ट पूरा करना चाहिए, ठीक है। तो यही कह रहे थे कि माता रानी की जब मर्जी होती है तभी कुछ होता है, चाहे वो बेबी प्लानिंग हो, चाहे वो इंटीरियर का काम हो, चाहे वो कुछ भी हो। खैर फिर ये लोग बात करते हुए फिर ये गाड़ी में गए हैं मार्केट।
फर्नीचर शॉपिंग के लिए। काफ़ी लोगों ने कीर्ति नगर मार्केट इनको बोला था, तो वहीं पे एक्सप्लोर करने गए हैं। काफ़ी इन्होंने ये भी बोला था कि जो हमारा लिविंग स्पेस है वहाँ से भी हो सकता है, जो कंपनी है जो इनका काम करवा रही है वहीं से हम लोग जो सोफ़ा है उसको कस्टमाइज़ करा के बनवाएंगे, क्योंकि कीर्ति नगर मार्केट है। ऑफ कोर्स देखिए जो लोग जाते हैं, जो लोग को पता है वो ठीक है, लेकिन कई बार नई जगह होती है तो डिफ़िकल्ट हो जाता है जब चीज़ें नहीं पता होती हैं। तो पहले ही कहीं चले गए किसी शोरूम में, वहाँ पे बहुत एक्सपेंसिव था, थर्टी टू थाउजेंड पर सीट के हिसाब से प्राइस था सोफे का। तो उसके बाद इन्होंने फिर वहाँ पे जो रिक्शे वाले होते हैं, ठीक है, ये लोग बताते हैं कि आप यहाँ पे जाके एक्सप्लोर करो एक बार, हर शॉप पे जाओ तब आपको असली आइडिया मिलेगा। तो वहीं पे ये गए फिर, और बारिश वगैरह भी हो गई थी। फिर बाद में इन्होंने कुछ बेड्स वगैरह भी दिखाए हैं, सोफ़ा वगैरह भी दिखाया। I think एक क्रीम कलर का था, ऑफ वाइट कलर का सोफ़ा था, वो अच्छा भी लग रहा था। तो इन्होंने रेट वगैरह पता किया, तो वो बाद में बता रही थी Kamini जी घर आके कि हम लोगों ने काफ़ी एक्सप्लोर किया। और ये एक काइंड ऑफ एडवाइस भी दी है सबको कि आप एक ही शॉप से नहीं, हर जगह आप जाइए, एक्सप्लोर करके देखना चाहिए, नहीं कि एक ही शॉप पे गए वहीं से आप सारा सामान लेके आ जाएं। तो दो तीन शॉप्स एक्सप्लोर करके इन्होंने फिर फाइनली सेवेंटी थाउजेंड का कुछ सोफ़ा था, वो इनको पसंद भी आया। हालांकि इन्होंने मेंशन नहीं किया, लेकिन मेरे को लग रहा है वही है जिस पे लोग बैठे भी थे। एक झूले पे इन्होंने धनुआ को भी बिठाया था, वो ऐसे ही ट्राई कर रहे थे। ये बहुत अच्छे लगते हैं। इनफैक्ट आजकल काफ़ी जो टेरेस होती हैं, है ना, रूफ वगैरह, टेरेस वगैरह, उसको आजकल जो आर्टिफिशियल ग्रास होती है, लोग बालकनी को भी बहुत अच्छे से you know decorate कर रहे हैं, चाहे ये झूला लगा के हो, आर्टिफिशियल ग्रास हो, प्लांट्स हो, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं आप, जिनको शौक है वो करते हैं, राइट। कुछ मैंने ब्लॉगर्स भी देखे हैं जो वाकई बहुत अच्छा दिखाते हैं, और मैं भी देखती हूँ। एक भूमि जी दिखाती हैं, भूमि जी का एक चैनल है, अगर आप लोग देखते हैं तो आपको पता होगा, प्लीज़ उस चैनल को भी ज़रूर देखिए, बहुत अच्छी चीज़ें आपको सीखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये इनका था। बाकी यस, बारिश आ गई थी, थक गए थे, और इन्होंने वहीं सब एक्सप्लोर करके आए हैं। और ये घर पे आके यही बता रही थी कि पहले जो देखा था वो तो बहुत ही एक्सपेंसिव था, थर्टी टू थाउजेंड पर सीट, तो वो तो काफ़ी जाता सब कुछ मिला के, जीएसटी वगैरह और वहाँ पे पहुँचाने का जो घर पे <clears throat> उसका मिला के टोटल दो लाख का हो जाता। लेकिन अभी जो हम देख कर आए हैं या फिर कस्टमाइज़ कराएंगे, बाकी लोगों से भी एडवाइस मांगी कि आप लोग बताइए कि क्या करना चाहिए, कहाँ पे रीजनेबल प्राइस पे ये सोफ़ा हमें मिल जाएगा। तो कुल मिला के आज का वीडियो तो बाकी गाड़ी में कुछ फनी ये लोग हंसते हुए दिखी हैं Kamini जी, बहुत दिनों बाद इनकी वो स्माइल हमें दिखी है, और ऐसे ही हंसती रहें, खुश रहें, हमेशा से सब लोग यही चाहते हैं। और ये था इनका आज का वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा हो। बाकी यस, जो लोग भी नीचे कमेंट्स कर रहे हैं, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि आपके सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे। मैंने शॉर्ट्स के नीचे कमेंट्स पढ़े थे, एक ही इंसान के तीन चार कमेंट्स थे जो लोग कह रहे थे कि सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे, आप मेहनत नहीं कर रहे हो, आपके सब्सक्राइबर अटक गए हैं, वो देखो देवरानी जी कितनी मेहनत कर रही हैं। तो यहाँ पे ना ये जो फिर से जो लोग आ जाते हैं ना कंपैरिजन करने वाला, ये सब मत करिए, ठीक है? कंपेयर करने वाला हर इंसान अपनी मेहनत खुद कर रहा है। लोग आज के टाइम पे Kamini जी को पसंद कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा। और मैंने एक रील भी देखी, इन्होंने शायद इंस्टा स्टोरी पे एक इंस्टा स्टोरी लगाई हुई थी। इनफैक्ट ये कहीं गई हैं इंटरव्यू के लिए, जो ये रील्स वगैरह में ड्रेस दिख रही है, इनकी पिंक साड़ी में थी। तो I think ये कहीं इनका इंटरव्यू है जहाँ पे ये गई हैं और वहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट से रिगार्डिंग कुछ चीज़ें बातें करने गई हैं। और ये बहुत देखिए, अब पहले इनको जोश टॉक्स प्लेटफॉर्म पे बुलाया जा रहा है, अब यहाँ पे इंटरव्यूज़ के लिए बुलाया जा रहा है, वहाँ पे एक और ब्लॉगर आई हुई थी। तो डे बाय डे अपनी, अपने अपने आप से कंपेयर करना चाहिए, अपने आप को, अपने आप की ग्रोथ देखनी चाहिए रैदर देन आप किसी और से कंपेयर करें, ठीक है। निकी अपनी तरफ मेहनत कर रही है, बहुत अच्छी उसको, उसके, उनके व्लॉग्स को भी लोग पसंद कर रहे हैं और ये अपनी तरफ मेहनत कर रही हैं। चलिए वीडियोस और इन्होंने, हाँ एक और चीज़ इन्होंने लास्ट में क्लियर करी है कि मैंने भी अपने चैनल से एक वीडियो बनाया था, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आपने जो Pooja, इनकी जो ननद है, जो नेबर में थी, जिनकी <clears throat> सगाई शादी और एक और वीडियो है, तीन वीडियोस डिलीट किए, तो उसका भी इन्होंने फाइनली एक्सप्लेन कर दिया, जो कि ज़रूरी भी था क्योंकि काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे। और जो इन्होंने बोला कि मैं उसके Pooja के इन लॉस ने, अंकल जी ने फ़ोन करके हमें मना किया कि आप मत डालो, तो फिर हमने एक ही बार बोलने पे तीन वीडियोस इन्होंने वो डिलीट कर दिए। हालांकि ये कह रही थी व्यूज़ भी बहुत अच्छे थे और मैं बहुत अच्छी भी लग रही थी, तो कोई बात नहीं। बाकी उन्होंने बोला है कि हो सकता है बाद में जब थोड़ा टाइम हो जाए आप डाल देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए मैंने जैसे पहले ही बोला था, ऐसा नहीं है कि आ, लेकिन यहाँ पे हो सकता है, मैंने अपनी वीडियो में ये लिखा बोला भी था कि हो सकता है इन लॉज की तरफ से किसी ने कुछ चीज़ें बोली हो, पोस्ट किया हो, कई बार प्राइवेसी की वजह से प्राइवेसी ब्रीच आ जाता है कुछ, है ना, तो उस वजह से इन्होंने तुरंत की तुरंत तीन वीडियोस डिलीट करी हैं। तो आज एग्जाम्पल, आज हम लोगों को रीज़न भी पता चल गया, क्योंकि काफ़ी टाइम से ये क्वेश्चंस आ रहे थे आप कब डालोगे, हो सकता है अब ना डालें और हो सकता है कि काफ़ी टाइम बाद डालें, है ना। व्यूज़ भी उस पर बहुत अच्छे आ रहे थे और तीनों बहुत अच्छे भी लग रहे थे और Pooja भी बहुत अच्छी लग रही थी, राइट। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो एंड uh, कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा, और संडे क्या कर रहे हैं, कैसे मना रहे हैं ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye and take care. Videos जहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा, और वीडियोस मेरे कैसे लग रहे हैं, ठीक है, और किन टॉपिक्स पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियोस बनाऊं ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and take care.